नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको MCA के पोर्टल पर यानी कि MINISTRY OF CORPORATE AFFAIRS की वेबसाइट पर आप अपनी PRIVATE LIMITED कंपनी कैसे रजिस्टर कर सकते हैं और आप अपनी कंपनी के साथ साथ आप अपनी कंपनी के सभी डॉक्यूमेंट एक साथ एक ही वेबसाइट पर आप रजिस्टर्ड कर सकते हैं। अपनी कंपनी का PAN number, TAN number registered कर सकते हैं, आप अपनी कंपनी का जीएसटी नंबर रजिस्टर्ड कर सकते हैं, आप अपनी कंपनी का ईएसआई और पीएफ का रजिस्ट्रेशन भी एक ही वेबसाइट पर कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे फ्रेंड्स के मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि क्या अब हम EPF ESI का रजिस्ट्रेशन श्रम सुविधा के पोर्टल पे नहीं कर सकते या फिर वो हमें रजिस्ट्रेशन MCA की वेबसाइट पर जाके करना होगा। दोस्तों, अगर आपने अपनी कंपनी ऑलरेडी पहले ही रजिस्टर कर चुके हैं और आपको अपनी कंपनी का EPF और ESIC का रजिस्ट्रेशन आपको करना है तो वो रजिस्ट्रेशन आप श्रम सुविधा के पोर्टल पर जाके कर सकते हैं। अगर आपने न्यू कंपनी क्रिएट करनी है तो आप MCA के पोर्टल पर जाके तो आप अपनी कंपनी के साथ साथ उसके सभी डॉक्यूमेंट यानी कि अपनी PRIVATE LIMITED कंपनी के साथ साथ सभी डॉक्यूमेंट एक साथ रजिस्टर्ड कर सकते हैं। तो इसलिए इन्होंने MCA की वेबसाइट को ऑनलाइन कर दिया है। दोस्तों, अगर आप अपनी कंपनी का पहले इनकी PRIVATE LIMITED कंपनी अपनी रजिस्टर्ड करवाते थे, उसके बाद आपको जीएसटी नंबर लेना पड़ता था, ईएसआई नंबर अलग साइट से लेना पड़ता था, पीएफ अलग से लेना पड़ता था, यानी कि सारे रजिस्ट्रेशन आपको अलग अलग साइटों पे जाके करने पड़ते थे। अब सभी वेबसाइटों को यानी कि सभी रजिस्ट्रेशनों को एक ही साइट से लिंक कर दिया है। अब एक ही साइट से आप अपने सभी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप अपनी कंपनी रजिस्टर करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करके आपको अपनी आईडी क्रिएट करनी पड़ेगी। दोस्तों, अगर आप बिजनेस यूजर हैं, आप प्रोफेशनल हैं तो आपको बिजनेस पे क्लिक करना है। अगर आप इंडिविजुअल यूजर हैं तो आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड यूजर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बेसिक डिटेल डालनी है, जैसे नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस। यहाँ पे आपको अपनी आईडी क्रिएट करनी है। आपको अपनी आईडी 8 से 11 डिजिट में क्रिएट करनी पड़ेगी। आप अल्फाबेटिक दे सकते हैं, स्मॉल कैपिटल में दे सकते हैं और यहाँ पे नंबरिंग भी दे सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप अपना पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको स्मॉल कैपिटल या फिर नंबरिंग में डाल के आप इन स्पेशल करेक्टर में से स्पेशल करेक्टर डाल के अपना पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन हिंट आपको चूज करना है, यानी कि क्वेश्चन आंसर आपको चूज करना है। अगर आप कभी भी अपना पासवर्ड मिस कर देते हैं तो आप यहाँ से फॉरगेट कर सकते हैं, यानी कि आपको पासवर्ड फॉरगेट करने में ये क्वेश्चन आपकी हेल्प करेगा। उसके बाद आपको क्रिएट आईडी पे करना है। जैसे कि मैंने अपनी आईडी पहले ही क्रिएट की हुई है तो मैं यहाँ से उसको लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों, मैंने अपनी आईडी को लॉगिन कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे MCA सर्विस में जाना है। आप जैसे MCA सर्विस में जाएंगे आपको यहाँ पे कंपनी सर्विस मिल जाएगी। कंपनी सर्विस में आपको स्पाइस प्लस का आपको ऑप्शन मिलेगा। स्पाइस प्लस पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों, अगर आपने पहले कोई अपनी एप्लीकेशन डाली हुई है तो एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन पे आ जाएगी। अगर आप न्यू एप्लीकेशन डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपको कंपनी सेलेक्ट करनी है, यानी कि न्यू कंपनी अदर सेलेक्ट करना है। क्लास ऑफ कंपनी में आपको यहाँ पे प्राइवेट कंपनी सेलेक्ट करनी है।
यहाँ पे कैटेगरी ऑफ कंपनी में आपको यहाँ पे कंपनी लिमिटेड बाय शेयर पे क्लिक करना है। दोस्तों सब कैटेगरी में आपको नॉन गवर्नमेंट कंपनी यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। दोस्तों यहाँ पे मेन डिवीजन ऑफ इंडस्ट्रियल में आपको यहाँ पे अपने बिजनेस की एक्टिविटी का कोड डालना है। आप MCA की साइट पे जाके भी सर्च कर सकते हैं। दोस्तों ये मैंने MCA की साइट से डाउनलोड किया हुआ है, तो इस टेम्पलेट में आप अपना कोड नंबर देख सकते हैं, ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यहाँ पे आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे बिजनेस डाल सकते हैं, यानी कि आपकी मशीनरी मैन्युफैक्चरिंग है तो आपको यहाँ पे 29 डालना है। उसके बाद जो भी आपका नेचर ऑफ बिजनेस है यहाँ पे आपको डालना है। अगर आपकी इंश्योरेंस कंपनी है तो यहाँ पे आपको 65 डालना है, यानी कि और तरह की किसी की फाइनेंस कंपनी है तो यहाँ पे 67 डालना है। यानी कि जो भी आपकी जिससे रिलेटेड आपकी कंपनी है आपको उससे रिलेटेड यहाँ पे बिजनेस डालना है। अगर आपकी मैन्युफैक्चरिंग है, अदर्स में किसी मैन्युफैक्चरिंग है, यानी कि आपकी फर्नीचर में मैन्युफैक्चरिंग है, तो आपकी फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग में आपको यहाँ पे कोड 36 है, यानी कि आपको 36 डालना पड़ेगा, यानी कि जो मैंने पहले डाल रखा है। यहाँ पे आपको कंपनी का नेम डालना है कि जो भी आपने अपनी कंपनी का नेम रखना है। यहाँ पे आपको पूरा private limited लिख के, यानी कि जो भी उससे पहले आपका नाम है उसके बाद आपको पूरा private limited आपको लिखना है। ऑटो चेक पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे ऑटो चेक पे क्लिक करेंगे, अगर कोई कंपनी ऐसे बनी हुई होगी इस नाम से तो यहाँ पे दिखा देगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। आप जैसे सेव पे क्लिक करेंगे, यानी कि स्पाइस का पार्ट ए हमारा सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब इसको हमें सबमिट करना है। आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, सबमिट फॉर नेम रिजर्वेशन और प्रोसीड फॉर इनकॉर्पोरेशन। अगर आपको कंफर्म है कि ये नाम पहले से नहीं बना हुआ है, आपने चेक किया है, तो आप इसको प्रोसीड फॉर इनकॉर्पोरेशन पे कर सकते हैं। अगर आप इस नेम को यानी कि रिजर्वेशन करना चाहते हैं कि अगर ये नाम पहले नहीं बना हुआ है तो ये नाम हमारे लिए रिजर्वेशन हो जाए, यानी कि रिजर्व हो जाए, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके लिए आपको यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे आपको 1000 की जो भी इसकी गवर्नमेंट फीस है आपको फीस पेड करनी है। दोस्तों इसके बाद आपको 1 या 2 वर्किंग डे में आपके पास रिप्लाई आ जाएगा। अगर आपका नेम रिजर्व हो जाता है तो आपके पास रिप्लाई आ जाएगा, अगर आपका नेम रिजर्व नहीं होता है तो आपके पास रिप्लाई आ जाएगा। अगर आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है, यानी कि आपका नाम रिजेक्ट हो जाता है, तो शायद आपका जो गवर्नमेंट फीस है वो रिफंडेबल नहीं है, वो आपको रिफंड नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे जैसे हम प्रोसीड फॉर इनकॉर्पोरेशन पे कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे इंटरनेट में आपको नो करना है। यहाँ पे आपके कैपिटल शेयर है, यहाँ पे कैपिटल शेयर पे रहने देना है। दोस्तों यहाँ पे आपके जो टोटल शेयर है आपको टोटल शेयर की वैल्यू डालनी है। एक शेयर की कितनी वैल्यू है, यानी कि हमारे 10,000 शेयर हैं, एक शेयर की वैल्यू दस रुपये है, तो हमारे टोटल शेयर की वैल्यू 1 लाख हो जाती है। यानी कि अभी प्रेफरेंस शेयर आपके जीरो है। दोस्तों आपके सब्सक्राइबर कैपिटल शेयर कितने हैं वो हमारे सेम है, तो यहाँ पे 10,000 शेयर है, 10 रुपये की वैल्यू है और यहाँ पे 1 लाख रुपये आ जाती है। दोस्तों यहाँ पे आपके शेयर आपके अकॉर्डिंग रहेंगे, यानी कि आपके 10 रुपये के शेयर हैं, 50 रुपये के शेयर हैं या 100 रुपये का शेयर है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने शेयर की वैल्यू और शेयर की क्वांटिटी, यानी कि आपकी शेयर की क्वांटिटी और शेयर की वैल्यू आपको अपने अकॉर्डिंग डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
दोस्तों यहाँ पे आप कंपनी का यानी कि आपकी कंपनी का प्रॉपर एड्रेस, कंप्लीट एड्रेस आपको डालना है। यहाँ पे आपको सिटी सिलेक्ट करनी है, यहाँ पे आपको स्टेट सिलेक्ट करना है, पिन कोड डालना है, उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको एसटीडी कोड सहित यानी आप मोबाइल नंबर डालना चाहते हैं तो मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, अगर आप ऑफिशियली आप कोई लैंडलाइन नंबर डालना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको आपकी कंपनी की ईमेल आईडी डालनी है। दोस्तों अगर आपकी कंपनी का इनकी कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आपको यस पे क्लिक करना है, नहीं तो आपको यहाँ पे आपकी कंपनी का कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद जैसे यहाँ पे आपके अपनी डिटेल डालेंगे, यहाँ पे आपको अपनी रजिस्ट्रार ऑफिस यानी कि जो भी आपका कंपनी का रजिस्ट्रार ऑफिस है आपको यहाँ पे उसकी डिटेल सिलेक्ट करनी है, यानी कि उसका एड्रेस आपको सिलेक्ट करना है। आप जैसे यहाँ पे स्टेट डालेंगे, स्टेट के बाद डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, आपकी कंपनी का यानी कि आपके एरिया का जो रजिस्ट्रार ऑफिसर है उसका एड्रेस यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सब्सक्राइबर्स के यानी कि आपके जो डायरेक्टर्स हैं उनके दिन नंबर हैं तो आपको यहाँ पे डालना है, यानी कितने के आपके दिन नंबर हैं। अगर आपके टोटल दो डायरेक्टर हैं और एक के पास आपका दिन नंबर है तो आपके यहाँ पे क्वांटिटी डालनी है एक, और यहाँ पे डालना है एक, यानी कि एक के पास आपका दिन नंबर है, एक के पास आपका दिन नंबर नहीं है। अगर आपका किसी के पास दिन नंबर नहीं है तो यहाँ पे जीरो करना है और यहाँ पे करना है आपको ये नोट दिन नंबर पे करना आपको दो, यानी कि दिन नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पे जनरेट हो जाएंगे। उसके बाद आपके नॉन इंडिविजुअल यानी कि अगर आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं, डायरेक्टर हैं, वो किसी कंपनी में प्रोपराइटर या पार्टनर हैं तो आपको यहाँ पे डिटेल डालनी है, नहीं तो आपको जीरो करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जीरो करना है, यहाँ पे दो करना है, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे दो, यानी कि टोटल जो आपके सब्सक्राइबर हैं, डायरेक्टर हैं वो दो हैं। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको अपने डायरेक्टर्स की यानी कि जो आपके सब्सक्राइबर्स हैं उनकी यहाँ पे आपको एड्रेस डालना है, यानी कि पूरी डिटेल आपको यहाँ पे डालनी है। जैसे मैं नाम डाल देता हूँ, यहाँ पे आपको फादर नेम डालना है, यहाँ पे आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, यानी कि जो भी आपका डायरेक्टर है यहाँ पे उसकी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। दोस्तों यहाँ पे आपको उसकी नेशनलिटी डालनी है, यानी कि इंडियन है या आउट ऑफ कंट्री से है। आप इस कैलेंडर से भी आप डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने डायरेक्टर का बर्थ ऑफ प्लेस आपको डालना है, यानी कि आपका जो भी बर्थ ऑफ प्लेस है वो आपको डालना है। आप यहाँ पे सिर्फ डिस्ट्रिक्ट भी डाल सकते हैं या आप उसका स्टेट भी डाल सकते हैं। अगर आप कोई भी यहाँ पे एड्रेस डालते हैं तो आपको यहाँ पे बीच में स्पेस नहीं देना है। अगर आप जैसे स्पेस देंगे तो यहाँ पे एरर दिखा देगा। तो यहाँ पे आपको इकट्ठा डालना है, यहाँ पे आप स्पेशल यहाँ पे आप एक डिस्ट्रिक्ट या आप कोई भी एक एड्रेस यहाँ पे डाल सकते हैं।
अगर इंडियन सिटीजन है तो येस करना है, नहीं तो नो करना है। इंडियन का एड्रेस है यानी कि इंडिया का एड्रेस है तो आपको येस करना है, नहीं तो नो करना है। यहाँ पे आपके ऑक्यूपाई टाइप यानी कि आपका जो डायरेक्टर है, सब्सक्राइबर्स है, उसका बिजनेस क्या है, वो भी सेल्फ एम्प्लॉयड है या प्रोफेशनल है या कोई स्टूडेंट है या कोई जॉब वर्कर है। अगर आपका डायरेक्टर सेल्फ एम्प्लॉयड है तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड पे सेलेक्ट करना है। दोस्तों यहाँ पे आपके डायरेक्टर का यानी कि ऑक्यूपेशन का एरिया सेलेक्ट करना है, क्या है, गवर्नमेंट्स में है या प्राइवेट सेक्टर में है। अगर प्राइवेट सेक्टर में है तो आप यहाँ पे अदर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको उसका स्पेसिफाई करना है, यानी कि जो आपका डायरेक्टर है यानी कि जो आपका सब्सक्राइबर्स है वो सेल्फ एम्प्लॉयड है तो प्राइवेट सेक्टर में किस फील्ड में है तो आपको यहाँ पे डालना है। जैसे मैंने यहाँ पे बिजनेस डाल दिया है। यहाँ पे आपको उसकी एजुकेशन सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे आपको उसका पैन नंबर डालना है। यहाँ पे आपको डायरेक्टर का डेजिग्नेशन सेलेक्ट करना है, मैनेजिंग डायरेक्टर है या डायरेक्टर है। यहाँ पे उसका कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, प्रोफेशनल है, प्रमोटर है, जो भी है आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे चेयरमैन, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे उसकी ईमेल आईडी डालनी है। दोस्तों यहाँ पे आपके जो डायरेक्टर हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, उसका यहाँ पे आपको कंप्लीट एड्रेस देना है। यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, यहाँ पे पिन नंबर डालना है। यहाँ पे आपने पहले ही रेजिडेंस ऑफ इंडिया किया है तो यहाँ पे ऑटोमेटिक इंडिया आ चुका है। यहाँ पे एसटीडी कोड सहित आपको मोबाइल नंबर डालना है। दोस्तों अगर आपके सब्सक्राइबर्स का present address, permanent address same है तो आप यस पे क्लिक करना है, नहीं तो आपको नो करके यहाँ पे एड्रेस डाल सकते हैं। आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपके सब्सक्राइबर्स इस प्रेजेंट एड्रेस पे कितने साल से रह रहे हैं, कितने टाइम से रह रहे हैं, तो यहाँ पे आपको उसका टाइम पीरियड डालना है। एक साल से रह रहे हैं, दस साल से रह रहे हैं, बीस साल से रह रहे हैं, कितने मंथ से रह रहे हैं, वो आपको डालना है। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे उसकी आइडेंटिटी सेलेक्ट करनी है। आप पासपोर्ट अपलोड करेंगे या ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड करेंगे, जो उनके पास आइडेंटिटी है आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे आपको उसका एड्रेस प्रूफ सेलेक्ट करना है, बैंक स्टेटमेंट आप दे सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं, टेलीफोन बिल दे सकते हैं, मोबाइल बिल दे सकते हैं, यानी कि जो आप देना चाहें वो दे सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जिस भी सब्सक्राइबर इन डायरेक्टर की आप डिटेल डाल रहे हैं उसकी आपको यहाँ पे शेयर क्वांटिटी डालनी है, यानी कि एक डायरेक्टर के कितने शेयर हैं और दूसरे के कितने शेयर हैं। यहाँ पे जैसे पाँच हज़ार शेयर हैं, हमने पाँच हज़ार डाल दिए। यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर जीरो जीरो कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। ऐसे ही आपको यहाँ पे सेकंड डायरेक्टर की डिटेल को फिल करना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको अगर इलेक्ट्रिक पेमेंट करना चाहते हैं, ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको यस पे करना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो आपको प्रीफिल करना है, यानी कि प्रीफिल करने के बाद जो भी आपकी स्टैम्प ड्यूटी बनेगी, यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी यहाँ पे आपकी आ जाएगी। उसके बाद अगर आपने पहले कोई स्टैम्प ड्यूटी पेड कर रखी है या तो आपको नो करना है या एन ए कर सकते हैं।
अगर आपने कोई स्टैम्प ड्यूटी पेड नहीं की हुई है तो यहाँ पे आपको उसको जीरो करना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको पेन का एवो कोड डालना है, यहाँ पे टेन का एवो कोड डालना है कि टेन नंबर का एवो कोड डालना है। यहाँ पे आप गूगल में सर्च कर सकते हैं, यानी कि आप जैसे गूगल खोलेंगे, ओपन करेंगे, गूगल में आपको लिखना है पेन एओ कोड। आप जैसे इसको सर्च करेंगे, यहाँ आपके सामने एनएसडीएल की साइट आपके सामने एक लिंक आ जाएगा, आपको इसको ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिटी आपकी चूज करनी है, यहाँ पे आपको सिटी चूज करनी है। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग यानी कि जो भी आपका एवो कोड है आपको यहाँ पे डालना है। यहाँ पे आपको टेन का एवो कोड डालना है। इसी प्रकार आपको दोबारा गूगल में जाना है, आपको गूगल में यहाँ पे लिखना है टेन एओ कोड। ये भी जो भी आपका टेन का एओ कोड हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे भी एनएसडीएल की साइट आ जाएगी, इसको आपको ओपन करना है। उसके बाद आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, डिस्ट्रिक्ट चूज करनी है। आप यहाँ पे गुड़गांव में दो टेन नंबर हैं, यानी कि अगर आपका टीडीएस दस लाख से कम है तो आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना है, अगर दस लाख से ज़्यादा है तो आपको इसको सेलेक्ट करना है, यानी कि अब हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको आपकी कंपनी का सोर्स ऑफ इनकम देनी है, यानी कि आपकी कंपनी का जो भी इनकम सोर्स है वो किससे है, बिजनेस से है या अभी कोई इनकम नहीं है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स है या बिजनेस से है। अगर दोस्तों यहाँ पे आपका बिजनेस सोर्स है तो यहाँ पे आपको बिजनेस का प्रोफेशनल कोड यहाँ पे डालना पड़ेगा। प्रोफेशनल कोड मैंने यहाँ पे इसी में आपको मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको आपके बिजनेस का प्रोफेशनल कोड आपको मिल जाएगा, यानी कि आपका मेडिकल है, इंजीनियरिंग है, आर्किटेक्चर है, यानी कि जो भी चार्टर्ड अकाउंटेंट है यहाँ पे आपको डालना है। मैंने यहाँ पे जीरो और चार डाल दिया। अगर आपको अभी कोई बिजनेस सोर्स अदर सोर्स है तो आप इसको यहाँ पे हटा के यहाँ पे अदर सोर्स करेंगे तो आपसे कोई कोड नहीं मांगेगा, आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, अगर कोई भी आपकी करेक्शन होगी, यानी कि आपने कोई डिटेल गलत डली हुई होगी तो यहाँ पे दिखा देगा, कोई इशू नहीं है। यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे उन्होंने एवो कोड दिखाया हुआ है, यानी कि एवो कोड यहाँ पे गलत डला हुआ है, तो यहाँ पे एवो कोड हमने दोबारा चेक करना है, यानी कि पेन एवो कोड यहाँ पे दिखा दिया, पेन एवो कोड यानी कि आपका गलत है, यहाँ पे रेड मार्क उन्होंने दिखा दिया। यानी कि उसके बाद दोस्तों आपको पेन का एवो कोड आपको चेक करना है। तो जैसे आपको पैन कार्ड का एवो कोड आप करेक्ट करेंगे, उसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो ये आपकी नेक्स्ट पेज पे बढ़ जाएगी। दोस्तों आपको यहाँ पे आर्टिकल मेमोरेंडम अभी रिक्वायरमेंट नहीं है अपलोड करने की, आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन को अपलोड करना पड़ेगा, यानी कि एक सब्सक्राइबर का आपको डिक्लेरेशन अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आपके सब्सक्राइबर्स की यानी कि यूटिलिटी बिल आप अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको रेजिडेंस एड्रेस का अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको identity and address proof upload करना पड़ेगा, यानी कि आप इसके अकॉर्डिंग आपको डॉक्यूमेंट अभी यहाँ पे अपलोड करने हैं। दोस्तों यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करने हैं। जैसे मैं यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए हैं, यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट ऑप्शनल है, यानी कि जो अठारह कॉलम है यहाँ पे ऑप्शनल है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे आपको सारे बॉक्स सेलेक्ट करने हैं। यहाँ पे आपको एक ओनर का नाम डालना है, यानी कि जो भी आपका ओनर है उसका नाम यहाँ पे आपको नेम डालना है। दोस्तों यहाँ पहले आपको एक सीए से कंफर्म करना पड़ेगा, कंसर्न करना पड़ेगा, तो उसके बाद यहाँ पे आपको उसकी डिटेल डालनी है और यहाँ पे उसका पैन नंबर डालना है, यहाँ पे मेंबर आईडी डालनी है।
यानी कि ये फॉर्म आपको सी एस सी अटेस्ट करवाना पड़ेगा और उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे आपके सीए का एड्रेस डालना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एसोसिएट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्री क्यूटनी पे क्लिक करना है। जैसे आप प्री क्यूटनी पे क्लिक करेंगे, यानी कि जो भी आपका फॉर्म है सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट करना है। दोस्तों यानी कि हमारा जो पार्ट बी था, स्पाइस का पार्ट बी हमारा कंप्लीट हो चुका है, हमारा पार्ट बी सबमिट हो चुका है, यानी कि हमारे यहाँ पे सक्सेसफुली आ चुका है, सबमिटेड सक्सेसफुली। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपने एप्लीकेशन डाली हुई थी, यानी कि जो भी आपने एप्लीकेशन डाली है, यहाँ पे एप्लीकेशन आपके नीचे आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक करना है। जैसे आप एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक करेंगे, आपने जो भी फॉर्म फिल किए हैं आपके सामने दिख जाएंगे। यानी कि यहाँ पे आपका पार्ट ए फिल हो चुका है, पार्ट बी हो चुका है। दोस्तों हमारे यहाँ फॉर्म ए फिल हो चुका है, फॉर्म बी फिल हो चुका है। दोस्तों अब हमें P R O form fill करना है, ए ओ ए फिल करना है और एम ओ ए फिल करना है। यानी कि जो हमारा फॉर्म बी है वो यहाँ पे डाउनलोड के लिए आ चुका है, हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐसे हमने और भी फॉर्म यहाँ पे फिल करने हैं। दोस्तों उसके बाद हमें ये भी फॉर्म फिल करने हैं, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। यानी कि ये सारे फॉर्म फिल करके सीए द्वारा अटेस्ट करके, यानी कि डीएससी सिग्नेचर लगा के उसको यहाँ पे अपलोड करना है। ये आपको पूरा प्रोसेस मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। यानी कि आप पीआरओ फॉर्म कैसे फिल करेंगे, एओ फॉर्म आपको कैसे फिल करना है और एमओए फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो आपके पास हमारी पहुंचती रहे।